हाग फोर्स और 36 गड़ पुलिस की संयुक्त कारवाई से नक्सलियों का डम बरामत किया गया है बताया जा रहा है कि नक्सलियों ने शेत्र में जमीन के नीचे डम बना रखे थे जिसे सुरक्षा बलकि संयुक्त टीम के द्वारा तलाश कर बरामत किया गया है MMC जोन को द्वस करने की कड़ी में ये बड़ी सफलता पुलिस को मिली है डम से एक बारा बोर बंदू, दो बंडल IED में प्रियुक्ष होने वाला वायर एक नख पेपर कटर के साथ बड़ी मात्रा में नक्सली साहिते ब्रामत किया गया है दरसल राजनों गाव जिले के उतर पश्चिम सीमा शेतर से लगे 36 गड़ और मध्य परदेश के ठीकानों को मुफीद समझते हुए नक्सलीयों नी डम जमीन के नीचे रखे हैं जैसे सुरक्षा बलो के द्वारा एक के बाद एक सर्चिंग अभ्यान चला कर ब्रामत किया जाड़ा है नक्सल विरोधी अभ्यान के तहत कल सोमवार को मुखबीर से सूशना मिली कि भावे जंगल में नक्सलीयों के ट्रेनिंग कैम के पास केरा पानी में माववादियों का डम है जिसमें बड़ी मात्रा में नक्सलीयों के समान होने की संभावना है जबानों ने सर्चिंग पार्टी निकाल कर उक्त स्थान पर पहुंच बारीकी से तलाश कर जमीन की खुदाई की गई जिसमें प्लास्टिक की जिल्ली एवं लकडी के पट्रों की धगी हुई 500 लीटर के नीले रंकी एक पानी टंकी गाड कर रखी गई थी टंकीगा ढकन हटाने पर उसके अंदर एक बारा बोर बंदू दो बंडल IED में प्रिप्ट होने वायर एक नग पेपर कटर 200 ग्राम के 11 पकेट 500 ग्राम का एक 200 ग्राम के 8 पकेट 1 किलो जीरा पकेट प्लास्टिक की जिल्ली एवं बड़ी मात्रा में अक्सली सहित ब्रामत किय कारवाई में सनानी हाफ़ पोर्ड श्री तरुन नायक पुलिस अधिक्षक राजनों गाम श्री कमल लोचन कश्यप पुलिस अधिक्षक बाला घाट श्री अभिशेक तिवारी के संयुक निदेशन एवं सहाईक सनानी हाख भोर्स श्री नवीन दूबे थाना प्रभारी गात पुरसकार से प्रिस्क्रित किया गया पुलीस द्वारा लगातार ओप्रेशन चलाए जाने के पलसवरों जहां कहीं सफल मुढभेड हुई है वही बालागाट एरिया कमेटी सदस्या जीत के सरेंडर के साथ-साथ पुलीस द्वारा जप्त की गई बड़ी मात्रा में डमकी ब सब्सक्राइब के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें है थन्यवाद्ट